शिकंजी पीना किसे पसंद नहीं और गर्मियों के मौसम में बनी बनाई शिकंजी मिल जाए उसका तो अलग ही मज़ा है आज बनाते हैं गर्मियों का स्पेशल शिकंजी मसाला पाउडर ये दो मिनिट में बन के तयार हो जाएगा आप इसको पूरे एक साल तक स्टोर करके रख सकते हैं तो चलिए इसको फटा फट शुरू करें यहां मैंने सब सेट करके रख लिया है सबसे पहले हमें एक पैन लेंगे और उसमें दो चम्मेज जीरा आड़ करेंगे जीरा को हमें 2-3 मिनिट के लिए रोस्ट करना है आप देख सकते हैं जीरा अच्छे से रोस्ट हो गया है तो अब हम गैस का फ्लेम आफ कर देंगे और इसको ठंडा होने देंगे ठंडा होते ही हैं हम इसको मिक्से ग्राइंडर में आड़ करेंगे फिर हम इसमें आड़ करेंगे इलाइची यहां मैंने दो से तीन इलाइची ली है इलाइची के बाद हम इसमें डालेंगे एक चम्मच काली मिर्च एक चम्मच काला नमक एक चम्मच आमचूर पाउडर और फिर इसमें आड़ करेंगे एक चम्मच नमक इसको अच्छे से पीस लेंगे और हमारा शिकंजी मसाला पाउडर बनके तयार है आप देख सकते हैं ये कितनी इजी तरीके से बहुत जल्दी हमने इसको बना लिया है तो चलिए अब शिकंजी भी बना लेती हैं सबसे पहले हम डालेंगे बरफ या मैंने बरफ को थोड़ा सा क्रेश कर लिया था फिर इसमें अड़ करेंगे एक निम्भू का रस एक चमच शिकंजी मसाला पाउडर एक चमच चीनी या मैंने चीनी को भी पीस लिया था थोड़े से मिंट लीव इसे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है और आधा कप पानी इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे फिर मैंने इसमें आड़ किया है टू स्लाइस ओफ लेमन अब हम इसमें आड़ करेंगे सोडा तो यहां मैंने ठंडा सोडा आड़ किया है आप चाहें तो इसमें ठंडा पानी भी मिला सकते हैं और हमारा शिकनजी बनके तयार है तो दोस्तो अगर इसे भी पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें